जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel BN Singh classes में जो हम लोग एंशिएंट हिस्ट्री के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। इसके पहले हम लोगों ने शाक्य डायनेस्टी जो थी उस पर जो इम्पोर्टेंट वीडियो था वो हम लोगों ने उस पर बात की थी। आज हम लोग बात करेंगे सातवाहन डायनेस्टी, ठीक है, सातवाहन डायनेस्टी, ठीक है। सातवाहन डायनेस्टी अगर हम लोग देखें तो सा, शाक्य डायनेस्टी के कंटेम्प्रेरी है। जो कण्व डायनेस्टी थी, कण्व डायनेस्टी के बाद आपका जो आता है सातवाहन डायनेस्टी। सातवाहन डायनेस्टी का हम लोग टाइम पीरियड देखें तो इसका टाइम पीरियड है थर्टी बीसी से 250 एडी, ठीक है, 30 बीसी से लेके 250 एडी, ठीक है, बीसी टू एडी। और कण्व डायनेस्टी जो इसके पहले थी, कण्व डायनेस्टी की जो अंतिम राजा थे सुशर्मन, सुशर्मन की हत्या सिमुक ने की थी। सुशर्मन की हत्या सिमुक ने की और सातवाहन डायनेस्टी की स्थापना की, ठीक है। सातवाहन जो डायनेस्टी थी इसकी राजधानी थी प्रतिष्ठान, प्रतिष्ठान। और ये जो आपका राजधानी था प्रतिष्ठान, ये पड़ता है उस समय आज के महाराष्ट्र में, ठीक है। आज का जो आपका महाराष्ट्र है वहाँ पे आपका पड़ता है प्रतिष्ठान, और ये सातवाहन डायनेस्टी की कैपिटल थी। अब देखिए जो आपका सातवाहन जो डायनेस्टी है इसको आंध्र सातवाहन भी बोलते हैं। आंध्र सातवाहन, आंध्र सातवाहन क्योंकि जो हमारे पुराण हैं, पुराण में सातवाहन डायनेस्टी को आंध्र डायनेस्टी कहा गया है और अभिलेखों में इसे सातवाहन डायनेस्टी कहा गया है, तो इसलिए इसे पूरा मिला के कहा जाता है आंध्र सातवाहन डायनेस्टी। आंध्र सातवाहन डायनेस्टी जिसके फाउंडर हैं सिमुक और राजधानी है, राजधानी थी प्रतिष्ठान महाराष्ट्र में, ठीक है। तो इससे जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हम लोग आज इस सॉल्व करेंगे। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, the ruler of which dynasty were first to make land grants to Brahmans, ठीक है। जो ब्राह्मण थे उनको सबसे पहले जो जमीन दान में दिया जाना शुरू किसने किया? मौर्य, शुंग, सातवाहन, कण्व। आंसर है आपका सातवाहन डायनेस्टी, ठीक है। देखिए सबसे पहले सातवाहनों जो राजा होते थे इन्होंने सबसे पहले फर्स्ट लास्ट जो आपका ईसा पूर्व था, मतलब फर्स्ट शताब्दी ईसा पूर्व में जो भूमि दान जो प्रथा होती है, लैंड ग्रांट का जो प्रथा थी वो शुरू किया था। और सबसे पहले सतकर्णी प्रथम जो राजा थे सत सातवाहन डायनेस्टी के, सतकर्णी प्रथम, सतकर्णी प्रथम ने की रानी थी, उनका नाम था नागानिका।
इनकी रानी का नाम था नागानिका। नागानिका ने एक अभिलेख बनवाया था जिस, जिसे हम लोग नाना घाट अभिलेख बोलते हैं, नाना घाट अभिलेख। और इस नाना घाट अभिलेख से पता चलता है कि सतकर्णी प्रथम ने ब्राह्मण और बुद्धों को, ठीक है, जो बुद्धिज्म धर्म के जो लोग थे, तो ब्राह्मण और बुद्धों को इन्होंने जमीनें दान में दी थी। तो नागानिका ने नाना घाट जो अभिलेख है उससे पता चलता है कि लैंड ग्रांट्स हुए थे, ब्राह्मणों को दिया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, which among the following Satavahana या Satakarni ruler recovered Malwa from the Shaka ruler Gautamiputra Satakarni, Satakarni Hala, Yajnashri Satakarni. तो आंसर है आपका यज्ञ श्री सतकर्णी, डी। ठीक है, जो आपके यज्ञ श्री सतकर्णी है, इनका जो टाइम पीरियड है वो है आपका एक सौ पैंसठ एडी से लेके एक सौ चौरानवे एडी तक। ठीक है, और ये आपके last great king of Satavahana dynasty, मतलब सातवाहन डायनेस्टी के अंतिम, आ, मतलब कह सकते हैं कि अंतिम फेमस किंग थे ये यज्ञकर्णी सतकर्णी, सॉरी यज्ञश्री सतकर्णी। ठीक है, जो नासिक गुफाएं और जो कन्हेरी जो केव्स हैं उसमें बहुत सारे जो इंस्क्रिप्शन है उसमें ये मिलता है कि इन्होंने जो आ, मतलब देखे तो लास्ट समय में क्या हुआ कि यज्ञकर्णी सतकर्णी के समय में, यज्ञश्री सतकर्णी के समय में बहुत सारे जो सातवाहन डायनेस्टी के जो एरियाज थे वो दूसरे लोगों के द्वारा कैप्चर कर लिए गए थे और यहाँ से धीरे धीरे जो आपका सातवाहन डायनेस्टी था वो डिक्लाइन होना शुरू हो गया था। तो बहुत सारे जो एरिया थे, अगर हम कन्हेरी केव्स और नासिक केव्स में जो इंस्क्रिप्शंस बने हुए हैं वहाँ पे अगर हम लोग देखें तो इसमें लिखा गया कि बहुत सारे एरिया को इन्होंने फिर से रिकैप्चर कर लिया था, जो एरिया इन्होंने खो दिया था उसे रिकैप्चर कर लिया था। और उसी में आपका एक आता है मालवा। ठीक है, जो शाक के रूलर थे उनसे इन्होंने मालवा को कैप्चर कर लिया था। तो याद रखिएगा कि यज्ञकर्णी सतकर्णी लास्ट रूलर हैं और यहाँ इसके बाद जो मतलब कह सकते हैं कि पावर जो थी इनका जो धीरे धीरे ख़त्म हो गया था। अगला क्वेश्चन है, the famous book Brihat Katha was written by. तो देखिए जो आपका बृहत कथा है ये किसके द्वारा लिखा गया था, एक बुक था उन्हीं के समकालीन। तो गुणाढ्य, सर्ववर्मन, पाणिनि, राधागुप्त। आंसर है आपका गुणाढ्य।
ठीक है, जो बृहद कथा कोश एक बुक थी, इसको गुणाढ्य ने लिखा था। और जो गुणाढ्य थे ये सतकर्णी जो राजा थे, सॉरी जो सातवाहन डायनेस्टी के जो राजा थे जिनका नाम था गुहा, सॉरी जिनका नाम था हाल, सॉरी उनका नाम था हाल, इनके ये दरबारी कवि थे। ठीक है, इनके ये दरबारी कवि कहने का मतलब कि उनके उस समय के बहुत ग्रेट स्कॉलर्स थे जो उनके राज्य में रहते थे। हाल जो राजा थे सातवाहन डायनेस्टी के, इनके दरबार में रहते थे। और जो आपके हाल थे, इन्होंने भी उस समय में एक किताब लिखी थी, फेमस किताब लिखी थी, जिसका नाम था गाथा सप्तशती। गाथा सप्तशती। और ये जो गाथा सप्तशती था ये आपका ब्राह्मी में लिखा गया, प्राकृत भाषा में लिखा गया था, प्राकृत भाषा ब्राह्मी लिपि। और ये एक तरह से कहे तो प्रेम कहानियाँ हैं उस समय की, जो राजा हॉल थे उन्होंने उस लिखा था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, who among the following was the first Satavahana king to introduce the rulers head on the on the coins. जो राजा का जो आ, कह सकते हैं कि जो फेस होता था, राजा का जो सर होता था, चेहरा होता था, वो कॉइन्स पे छापा जाता था। तो किसके द्वारा किया गया था? सतकर्णी, गौतमी पुत्र सतकर्णी, वशिष्ठ पुत्र पुलवामवी और यज्ञ सतकर्णी। तो आंसर है आपका सतकर्णी फर्स्ट। ठीक है, जो आपके सातवाहन डायनेस्टी जो थी आपकी, अगर हम लोग एरिया देखें तो जो आपका महाराष्ट्र है और आपका जो आंध्र प्रदेश आज का है, तो महाराष्ट्र में पुणे से लेके आंध्र प्रदेश तक ये जो एरिया था इनके बीच में था। टाइम पीरियड हमने बता दिया है 30 बीसी से 250 बीटी के बीसी के बीच में। तो उस समय जो कॉइन्स थे सातवाहन ने, ये आपके दो भाषाओं में छपते थे, बाइलिंगुअल होते थे, जो आपका एक प्राकृत भाषा होती थी, एक आपका एक तरफ आपका प्राकृत लैंग्वेज होता था और एक आपका होता था जो भी उस समय साउथ इंडियन में जो लैंग्वेज चलती थी वो होता था। तो दो भाषाएँ होती थी। जैसे आज का हम लोग सिक्का देखें तो आज के कॉइन्स में, आज भी कॉइन्स जो हैं वो बाइलिंगुअल हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपका सिक्का में लिखे रहते हैं। ठीक है, उसी तरह प्राकृत भाषा में लिखा जाता था एक तरफ, और एक तरफ आपका उस समय की जो साउथ इंडियन लैंग्वेज थी वो लिखा जाता था। तो पहली बार जो आपके राजा सतकर्णी थे सातवाहन डायनेस्टी के, इन्होंने सबसे पहली बार जो एक तरफ था जो रूलर्स का जो हेड होता था उसको उन्होंने सिक्के में इंट्रोड्यूस किया। ठीक है, ठीक है, तो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है metronymics. Metronymics was born by the later rulers which among the following dynasties? Maurya, Shunga, Kanva, Satavahana. देखिए जो मेट्रोनाइमिक्स होता है, मेट्रोनाइमिक्स का मतलब होता है मातृनामिक। जैसे पैट्रियार्कल सोसाइटी होती है, जो पितृसत्तात्मक बोलते हैं इसे हम लोग, जो हमारा जो नाम होता है फादर के नाम से चलता है, सत्तात्मक। ठीक है, तो हमारे जो सरनेम होता है वो फादर के नाम से चलता है। वैसे ही जो मेट्रोनॉमिक्स का मतलब होता है कि मदर के नाम से, माता के नाम से, या जो फीमेल एंसेस्टर के नाम से जो आगे चलता है, जो नाम लिया जाता है, उसे मेट्रोनामिक्स बोलते हैं। तो ये किन राजाओं ने इसे मतलब कह सकते हैं कौन राजा जो डायनेस्टी थी वो अपने माता के नाम से जानी जाती थी। तो मौर्य, शुंग, कण्व, सातवाहन, तो आंसर है आपका सातवाहन। ठीक है, बहुत सारे राजा देखेंगे जैसे आपके गौतमी पुत्र सप्त सप्तकर्णी है, ठीक है, तो गौतमी पुत्र जो है तो गौतमी उनके माता का नाम था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है the place Dharanikota in South India is related to which ancient dynasty? Chola, Satavahana, Pandya, Chera. Answer है आपका सातवाहन। ठीक है, देखिए जो आपका धर्मीकोटा है, धर्मीकोटा एक टाउन है अमरावती के पास, अमरावती के पास, और ये अमरावती के पास जो आपका धरनीकोटा है, अमरावती के पास गुंटूर जिला, गुंटूर, गुंटूर जिला आंध्र प्रदेश में ये आपका जो एरिया है सातवाहन डायनेस्टी का धरनीकोटा, ठीक है, या धन्यकोटा, ये एक तरह से सातवाहन की कैपिटल भी थी बाद में चल के। ठीक है, तो अगले क्वेश्चन पे जाने से पहले प्लीज़ जो हमारा चैनल है BN SINGH CLASSES है उसे आप लोग सब्सक्राइब करें, हमारे जो भी वीडियो है उन्हें लाइक करें। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन है the ancient Dhanyakataka was capital of the Satavahana kingdom is located in which district of Andhra Pradesh. तो अभी पिछले वाले क्वेश्चन में हमने बताया था अमरावती, गुंटूर, कोल्लूर, थिरुवरी, आंसर है आपका गुंटूर। ठीक है, अमरावती से, अमरावती के पास जो आपका गुंटूर जिला है आंध्र प्रदेश में, वहाँ पे आपका ये स्थित था। ठीक है, अगला है which Shakya king defeated by Gautamiputra Satakarni? Moga, Rudradaman first, Menander, Nahapana. Answer है आपका नहपाना। ठीक है, गौतमीपुत्र सातकर्णी, अगर हम लोग सातवाहन डायनेस्टी के सबसे महान शासकों की बात करें तो गौतमीपुत्र सातकर्णी सबसे महान शासकों में आते हैं। इनका टाइम पीरियड था 106 एडी से लेके 130 एडी के बीच में। ठीक है, और इनकी माता का नाम था गौतमी बलश्री, गौतमी बलश्री। और गौतमी बलश्री ने अपने बेटे के लिए, मतलब गौतमी पुत्र सातकर्णी के लिए नासिक अभिलेख बनवाया था, नासिक अभिलेख। और ये आपका जो इंस्क्रिप्शन था नासिक अभिलेख, इससे आ, पता चलता है, इसमें लिखवाया गया था कि गौतमी बालश्री ने बनवाया था कि आ, जो गौतमी पुत्र सातकर्णी है वो एकमात्र ब्राह्मण थे। उनके अनुसार एकमात्र ब्राह्मण, अद्वितीय ब्राह्मण और डिस्ट्रॉयर ऑफ शाक्य, पल्लव, यवन। ठीक है, ये सब बातें उसमें नासिक अभिलेख से पता चलता है जो गौतमी बालश्री ने लिखवाया था। और ये गौतमी पुत्र सातकर्णी के माता थी और इन्होंने नाहपान जो थे शाक्य डायनेस्टी के, इनकी हरा कर इनकी हत्या कर दिए थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है the achievements of which ruler was recorded in Nasik inscription? Ashoka, Bindusara, Devbhumi, Gautamiputra Satakarni. Gautamiputra Satakarni, ठीक है, गौतमीपुत्र सतकर्णी जो लास्ट महान शासक थे, लास्ट नहीं महान शासक थे, यज्ञश्री सतकर्णी लास्ट राजा थे। नासिक इंस्क्रिप्शन जो था इनकी माता गौतमी बालश्री ने, बलश्री ने बनवाया था। इसमें इन्होंने एकमात्र ब्राह्मण, अद्वितीय ब्राह्मण, डिस्ट्रॉयर ऑफ शाक्य, पल्लव, यवन, ये सब चीज़ें बातें इसमें लिखवाई गई थी। तो सतकर्णी, गौतमीपुत्र सतकर्णी। और लास्ट क्वेश्चन है who was the mother of Gautamiputra Satakarni? Subhadrangi, Nirjara, Gautami, Kaushal. Answer है आपका गौतमी। पूरा नाम था गौतमी बलश्री, गौतमी बलश्री। तो गौतमी बलश्री जो थी वो गौतमी पुत्र सतकर्णी की माता थी और इन्होंने ही नासिक अभिलेख बनवाया था जिसमें अपने बेटे गौतमी पुत्र सतकर्णी के बारे में उसमें लिखा गया था। ठीक है, तो ये आपका जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे सातवाहन डायनेस्टी के, आगे भी जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होंगे इसमें हम लोग सॉल्व करेंगे। Thank you, जय हिंद।